हेलो गाइस, चलिए आज चलते हैं हमारे किचन में, देखते क्या बन रहा है। मेरे किचन में आज बन रहा है साही पनीर और सिंपल सी रोटी विथ लच्छा लच्छा प्याज, लच्छे वाले प्याज। साही पनीर बनाने के लिए आप पैन में ऑयल डालिए, सिंपली मस्टर्ड ऑयल, मैं तो मस्टर्ड ऑयल ही खाती हूँ सब्जियों के लिए। उसके बाद थोड़ा तेल गर्म हो जाए, उसमें फिर प्याज, कटी हुई प्याज डाल दीजिए। ज़्यादा बारीकी से आप चॉप नहीं करेगा तो भी चलिएगा, चलेगा। उसके बाद हमने लहसुन छील के रखे हुए थे चार पाँच कली वो डाल दिए और ये धनिया पत्ता के स्टेम डाले। ये वेस्टेज नहीं है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है कोई भी सब्जी में। और काजू, दस पंद्रह काजू मैंने यूज़ किया है यहाँ पे। नमक डाल के उसको अच्छे से सौते कर लीजिए। सौते कर लेना में थोड़ा सा गला लीजिए उसको अच्छे से। अगर ये गल मतलब ढक के जब तक ये गल रहा है तब तक हम दूसरे साइड काम करते चलिए। पनीर बनाना, साही पनीर तो पनीर की तो ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए हमने पनीर बारीक बारीक कर दिया। मैं इतना दम लगा के इसलिए कट कर रही हूँ क्योंकि ये मैंने फ्रीज़र में गलती से रख दिया था और ये पनीर पूरा जम चुका था। अब फिर दूसरे पैन में मैंने बटर डाला है और थोड़ा सा ही पनीर को फ्राई किया किया है मैंने। आपको ज़्यादा फ्राई पसंद है तो आप ज़्यादा फ्राई करिएगा, लेकिन मुझे इतना ही शैलो फ्राई ही पसंद है, ज़्यादा फ्राई नहीं अच्छा लगता। देखो एक साइड हमने पनीर भी कट कर लिया, पनीर फ्राई भी कर लिया, जब तक ये गल भी गया। मिक्सी में ट्रांसफ़र करके इसको मैंने पीस लिया अच्छे से। फिर से कढ़ाई में बटर और मस्टर्ड ऑयल डाला और कुछ खड़े मसाले डाले। खड़े मसाले में मैंने दालचीनी, जीरा, काले मिर्च और फिर बड़ी इलायची, छोटी इलायची और छोट एक दो मतलब छोटे छोटे तेज़पत्ता डाला। उसके बाद उस खड़े मसाले को अच्छे से भुना। उसके बाद मैंने बेसिक से मसाले डाले। बेसिक से मसाले में मिर्ची पाउडर आ गया, हल्दी पाउडर और नमक उसी गरम बटर तेल में डाले और फिर थोड़ा सा भुनने के बाद उसमें जो प्योरे बनाए थे ना हमने काजू वाली, वो प्योरे ऐड कर दीजिए। और वो मिक्सी जार में भी थोड़ा बहुत जो लगा रहता है उसको भी धो के यूज़ कर सकते हो, धो के उसी में डाल दीजिए और फिर फ्राई होने दे दीजिए। साइड में वो हो रहा है। अब हम चलिए लच्छा प्याज बनाते हैं। लच्छे वाले प्याज ये मेरे पर्सनली बहुत ज़्यादा फेवरेट है। आप लोगों के फेवरेट है कि नहीं कमेंट में बताइएगा। उसको गोल गोल कट करके उसके रिंग्स अलग करके मैंने पानी में आधे घंटे के लिए सोख करके रख दीजिए। उधर लच्छे प्याज बन रहे हैं और यहाँ पे अच्छे से मसाला भुनने के बाद मसाला ट्वेंटी मिनट्स में लगभग भुन जाएगा, आपको फीलिंग आने लगेगी बहुत अच्छे से। फिर पनीर ऐड कर दीजिए। यहाँ पे मेरा कल छेना फट गया था, दूध फट गया था, तो वही वाला है। आप पनीर को ग्रेट करके भी उसमें बाद में ऐड कर सकते हैं। ये मेन चीज़ है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी के बिना ये सब्ज़ी तो अधूरी ही है, मतलब टेस्ट ही नहीं आएगा कुछ होटल जैसा। और फिर ये गरम मसाला आप ऐड कीजिए और फिर मिक्स करिए। फिर पाँच सात मिनट तक इसको पकाइए ये सब डाल के और लास्ट में धनिया पत्ता सर्व कीजिए। बस इतना ही सिंपल था ये साही पनीर सब बनाना। एक बार ये रेसिपी आप ट्राई करिएगा, सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you for watching my video. Bye bye.
रुकिए मैं ढूंढ देती हूँ।